हेलो डियर स्टूडेंट्स, पिछली क्लास में हमने पढ़ा था कि क्रिस्टल दोष क्या होते हैं। क्रिस्टल दोष को हमने दो लेक्चर के अंदर कंप्लीट कर लिया था। नेक्स्ट अपने पास जो आज का टॉपिक है वो है ठोसों में विद्युतीय गुण। ठीक है, तो आज अपने पास ये टॉपिक है। अब सबसे पहले अपने पास जितने भी पदार्थ हैं उन पदार्थों में जो चालकता होती है उस चालकता के आधार पर पदार्थों के प्रकार पड़ते हैं। तो चालकता के आधार पर पदार्थ होते हैं वो सभी पदार्थ दो प्रकार के होते हैं। तो चालकता के आधार पर पदार्थों के प्रकार, पदार्थों के प्रकार और चालकता के आधार पर पदार्थ कितने प्रकार के होते हैं, ध्यान से समझना इसको, तीन प्रकार के होते हैं। ठीक है, तीन प्रकार कौन कौन से होते हैं? तो सबसे पहला अपने पास आता है, एक होता है चालक, जिसको अपने सुचालक भी बोल देंगे, कंडक्टर। दूसरा होता है अर्धचालक, अर्धचालक, और तीसरा होता है सेमीकंडक्टर बोलते हैं इसको, और तीसरा होता है कुचालक। अब देखिए इसमें क्या कुछ होता है। तो वे पदार्थ जिसमें से चालकता प्रवाहित हो, चालकता प्रवाहित हो सके या विद्युत धारा का प्रवाह हो सके, ठीक है ना, उसको हम क्या बोलेंगे, चालकता। और चालकता की जो इकाई होती है वो पर ओम पर मीटर होती है। ठीक है, और इसकी जो चालकता की परास है वो दस की पावर चार से लेके दस की पावर सात पर ओम पर मीटर होती है। ठीक है, अब इसके बाद में जो अर्धचालक होते हैं उसको अपने बाद में पढ़ लेंगे। पहले कुचालक को देखिए, जो अपने में से विद्युत धारा, विद्युत धारा, यहाँ भी अपने विद्युत धारा बोल देंगे कि विद्युत धारा का प्रवाह न हो, विद्युत धारा का प्रवाह न हो। ठीक है, जैसे जैसे हो गया कांच हो गया, रबड़ हो गया, प्लास्टिक हो गया, ठीक है, प्लास्टिक हो गया, लकड़ी होगी, ये इसके अंदर आते हैं। ठीक है, इनकी जो चालकता परास होती है वो बहुत ही कम होती है, दस की पावर माइनस बीस से लेके दस की पावर माइनस दस पर ओम पर मीटर होती है इनकी चालकता परास, यानी ये इसकी रेंज है चालकता की।
ठीक है। अब देखिए अर्धचालक क्या होते हैं, जिनमें विद्युत धारा का प्रवाह विशेष परिस्थितियों के अंदर होता है। विशेष परिस्थितियों के अंदर कैसे, जैसे या तो टेम्परेचर की वजह से होता है या फिर कुछ एक त्रुटियों की वजह से होता है, जो पीछे भी मैंने बताया था आपको, सिलिकॉन और जर्मेनियम। तो इनकी जो चालकता परास होती है, चालकता परास वो सुचालक और जो कुचालक होती है उनकी मध्य की होती है। सुचालक और कुचालक के मध्य की होती है, जिसको चालकता परास को मैं बोल सकता हूँ दस की पावर माइनस छः से लेके दस की पावर चार पर ओम पर मीटर, ये चालकता की परास है, इनके बीच की होती है। ठीक है ना। तो अगर आपसे पूछे कि चालक क्या है, तो वे पदार्थ जो अपने में से विद्युत धारा को प्रवाहित होने देते हैं, जिनकी चालकता परास दस की पावर चार से दस की पावर माइनस दस की पावर सात पर ओम पर मीटर होती है। अर्धचालक जो विशेष परिस्थितियों के अंदर, जैसे इलेक्ट्रॉन्स की वजह से या त्रुटियों की वजह से, ताप की वजह से चालकता प्रदर्शित करते हैं, उनको हम अर्धचालक बोलते हैं, जिनकी चालकता परास सुचालक और कुचालक के मध्य की होती है। और ऐसे पदार्थ कौन होते हैं, एक सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया, ये इस प्रकार के चालक पदार्थ होते हैं। नेक्स्ट अपने पास जो आता है वो कुचालक है, और जिसमें विद्युत धारा का प्रवाह न हो, जैसे कांच, रबड़, प्लास्टिक हो गया, ये इसकी चालकता परास होगी। ठीक है। तो आप देखिए नेक्स्ट कि जो चालक होते हैं उन चालक को हम आगे दो प्रकार से डिवाइड करते हैं। चालकों को हम कितने प्रकार से, दो प्रकार से डिवाइड करते हैं, जिसके अंदर पहला तो होता है धात्विक चालक। धात्विक चालक धात्विक चालक जिसमें इलेक्ट्रॉनों के द्वारा विद्युत धारा का चालन होता है। किसके द्वारा? इलेक्ट्रॉनों का, जैसे आयरन हो गया, मैग्नीज हो गया, कोई भी मेटल होगी, जैसे चांदी होगी। ठीक है। और दूसरे अपने पास होते हैं विद्युत अपघटनी चालक, विद्युत अपघटनी चालक या विद्युत अपघट्य चालक। ठीक है। विद्युत अपघटनी में विद्युत धारा का जो चालन होता है वो किसके द्वारा होता है? आयनों द्वारा होता है। ठीक है। और ये मैंने एक शुरू के अंदर जो लेक्चर करवाया है उसके अंदर बताया हुआ है मेरा कि इसमें विद्युत धारा का चालन जो है वो आयनों के द्वारा होता है। ये ठोस अवस्था जब इसकी होती है तो ये विद्युत धारा के कुचालक होते हैं। ठीक है। परंतु इन्हीं को अगर हम गलित अवस्था के अंदर ले आए, गलित अवस्था या फिर जलीय विलयन या फिर इनका विलयन बना लें, तो आयन पृथक हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये चालकता चालकता प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, इनमें चालकता प्रदर्शित होती है गलित विलयन और जलीय विलयन के अंदर। ठीक है, अब विद्युत अपघटनी जो चालक होते हैं वो विद्युत अपघट्य पदार्थों के आधार पर दो प्रकार से होते हैं, एक प्रबल विद्युत अपघट्य, एक दुर्बल विद्युत अपघट्य, जिसको अपने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के अंदर अच्छे से पढ़ेंगे। फिलहाल आप इतना ही देखिए। बोर्ड एग्जाम के अंदर एक क्वेश्चन आया था पीछे कि जैसे मैं अगर आपको बताऊं तो कॉपर कॉपर ठोस अवस्था में विद्युत धारा का चालन करता है, परंतु कॉपर क्लोराइड होता है वो गलित विलयन या जलीय विलयन में विद्युत धारा का चालन करता है। आपको बताना है रीजन कि क्यों ये ठोस अवस्था के अंदर क्यों नहीं करता। तो चूंकि कॉपर एक धात्विक ठोस है जिसमें विद्युत धारा का चालन संभव है इलेक्ट्रॉनों के द्वारा, क्योंकि इसके संयोजी कोश में मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं। ठीक है, जिसकी वजह से विद्युत धारा का चालन करते हैं ठोस अवस्था में। ये चूंकि एक कौन सा यौगिक है, आयनिक यौगिक है, ये एक आयनिक यौगिक है। जब इसको अपने जल के अंदर डालेंगे या इसका विलयन बनाएंगे तो ये आयनों के अंदर कन्वर्ट होता है और उसके बाद में विद्युत धारा का चालन करता है। तो पेपर में क्वेश्चन क्या था कि कॉपर ठोस अवस्था में विद्युत धारा का चालन चालकता प्रदर्शित करता है परंतु कॉपर क्लोराइड नहीं, क्यों? या तो इसका रीजन हो गया कि कॉपर की ठोस अवस्था में संयोजी कोश में मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, परंतु कॉपर क्लोराइड जो है वो एक आयनिक यौगिक है जिसमें विद्युत धारा का चालन गलित अवस्था और जलीय विलयन के अंदर या विलयन के अंदर ही संभव हो पाता है, क्योंकि विलयन में डालने के बाद ये आयनों में पृथक होता है। तो ये क्वेश्चन आप लिख लेना। नेक्स्ट अपने पास तीन प्रकार के पदार्थ हो गए, चालक, अर्धचालक और कुचालक। इन तीनों को हम कैसे और अच्छे तरीके से किस तरीके से समझ सकते हैं? तो तीनों को अपने अच्छे तरीके से समझने के लिए हम क्या करते हैं, जैसे एक थ्योरी है जिसका नाम है बैंड थ्योरी। थ्योरी का नाम बैंड थ्योरी। इस थ्योरी के अकॉर्डिंग हम आसानी से तीनों पदार्थों को समझ सकते हैं। ठीक है, बैंड थ्योरी को समझने से पहले आप एक छोटी सी चीज पर ध्यान दीजिए। बैंड थ्योरी के अंदर क्या होता है कि अपने पास दो प्रकार के कक्ष होते हैं। जैसे पर जो परमाणु के परमाणुवीय कक्षक है वो परमाणु के परमाणुवीय कक्षक जब अतिव्यापन करते हैं तो आणविक कक्षक बनते हैं। जैसे पहले इसको समझ लो, परमाणु का कक्षक, परमाणु में कक्षक जो होते हैं उनको बोलते हैं परमाणुवीय कक्षक, ठीक है। और इनमें होते हैं अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। ये अयुग्मित इलेक्ट्रॉन जब दूसरे परमाणुओं के साथ में अतिव्यापन करते हैं तो ये परमाणुवीय कक्षक मिलकर क्या बनाते हैं? आणविक कक्षक बनाते हैं, ठीक है। अतिव्यापन करके क्या बनाते हैं? आणविक कक्षक। अब क्या होता है कि आणविक कक्षक होते हैं वो दो प्रकार के हो गए। कौन कौन से दो प्रकार के हो गए? एक तो देखिए जो संयोजी कोश है उसके इलेक्ट्रॉन अपने अतिव्यापन करते हैं, संयोजी कोश के इलेक्ट्रॉन जो है वो आपस में अतिव्यापन करते हैं, ठीक है। तो एक तो आणविक कक्षक जो हो गया वो कौन सा हो गया? जिसमें संयोजी कोश के इलेक्ट्रॉन अतिव्यापन किए हुए हैं। और दूसरा अपने पास क्या हो गया कि संयोजी कोश के बाद में जो आगे कक्षक होते हैं उनको बोलते हैं रिक्त कक्षक। क्या बोलते हैं? रिक्त कक्षक। तो दूसरे प्रकार के जो आणविक कक्षक बनेंगे वो रिक्त कक्षक होंगे और एक संयोजक कोश के होंगे। संयोजी कोश के जो होते हैं उनको बोलते हैं संयोजकता बैंड, संयोजकता बैंड बोला जाता है, ठीक है। और जो रिक्त होते हैं उसको बोलते हैं चालक बैंड या चालन बैंड या रिक्त बैंड, चालन बैंड, ठीक है। ये दो प्रकार के बैंड बनते हैं। भी इस चीज को हम ऐसे समझेंगे कि जब परमाणु के परमाणवीय कक्षक परमाणवीय कक्षक परस्पर अतिव्यापन करते हैं, परस्पर अतिव्यापन ओवरलैपिंग करते हैं, अतिव्यापन करके आणविक कक्षक बनाते हैं, आणविक कक्षक बनाते हैं जिसमें संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है ना। उन्हें हम क्या कहते हैं? संयोजकता बैंड कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं? संयोजकता कक्षक। और उस बैंड का नाम हम क्या दे देंगे? संयोजकता बैंड बोल देंगे। तो संयोजकता बैंड कहते हैं, ठीक है। और संयोजकता बैंड से जो आगे कक्षक आएगा, संयोजकता बैंड से आगामी आगे आने वाला जो आगामी उच्च रिक्त बैंड कक्षक होता है, उच्च रिक्त कक्षक जो होता है, ठीक है, उसको हम रिक्त बैंड बोलते हैं, रिक्त बैंड बोलते हैं, जिसको हम चालन बैंड के नाम से भी जानते हैं, रिक्त बैंड या फिर चालन बैंड कहते हैं, ठीक है ना। तो बैंड थ्योरी को समझने से पहले अपने को ये दो चीज़ पता होनी चाहिए। जैसे अगर आप और अच्छे से समझे तो अपने पास कोई भी परमाणु है, ठीक है। अब परमाणु के अंदर के जैसे अपने आयरन को ले लिया, मैग्नीज को ले लिया, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आर्गन Three D six four S two होता है। इसके बाद में जो फोर पी आता है उसके अंदर कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होता। तो ये तो हो गया उच्च रिक्त बैंड हो गया। और ये जो अतिव्यापन करते हैं इनको बोलते हैं संयोजकता बैंड। तो इस तरीके से अपने इसको समझ सकते हैं। अब देखिए बैंड थ्योरी क्या कहती है। बैंड थ्योरी कहती है कि कोई भी पदार्थ है उसमें दो प्रकार के बैंड होंगे, ठीक है। तीनों को हम इस तरीके से समझ सकते हैं। जैसे ये हो गया अपने पास सुचालक, कंडक्टर जिसको बोलते हैं, ठीक है, ये कोई भी सुचालक पदार्थ है। दूसरा अपने पास मान लीजिए ये अर्धचालक है, ठीक है, और तीसरा हो गया सुचालक, कुचालक बोल देते हैं, कुचालक, ठीक है। ये तीन प्रकार के पदार्थ हो गए। अब देखो इसमें क्या होता है, ये अपने पास पहला जो बैंड है उसको हम इस तरीके से बना सकते हैं। ये जो बैंड हो गया इसका नाम हो गया संयोजकता बैंड, ठीक है। अब इसके बाद में जो बैंड आएगा, इसके बाद में जो बैंड आएगा उसको रिक्त बैंड बोलते हैं या चालन बैंड बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए कि सुचालक के अंदर क्या होता है कि ये बीच में जो आपको डिफरेंस, इनके बीच में जो ये गैप दिखाई दे रहा है इसको बोलते हैं निषिद्ध क्षेत्र, फॉरबिडन रीजन, ठीक है। और ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, दोनों बैंड के बीच में ये ऊर्जा अंतर को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। अब सुचालक पदार्थ वो होते हैं जिसमें संयोजकता बैंड और रिक्त बैंड के मध्य जो ऊर्जा अंतर होता है वो न्यूनतम होता है या बहुत ही कम होता है, यानी इनके बीच में जो ऊर्जा गैप है वो बहुत ही कम होगा। तो संयोजकता बैंड में जो इलेक्ट्रॉन है वो आसानी से किस बैंड में चले जाते हैं, रिक्त बैंड में चले जाते हैं, जिसके फलस्वरूप ये पदार्थ क्या होते हैं, विद्युत के सुचालक होते हैं। जबकि कुचालक के अंदर देखिए, कुचालक के अंदर ये वाला जो बैंड हो गया उसका नाम क्या हो गया, संयोजकता बैंड, ठीक है, ये तो आप समझ गए होंगे। और ये जो दूसरा इसके ऊपर मैंने ये बैंड जो बना दिया इसको हम बोलते हैं कौन सा बैंड है, रिक्त बैंड बोलते हैं, ठीक है। ये दो प्रकार के बैंड हो गए। इनके बीच में जो ये निषिद्ध क्षेत्र है, ये निषिद्ध क्षेत्र है या ऊर्जा अंतर है, उसको संयोजकता बैंड में जो उपस्थित इलेक्ट्रॉन है वो पार नहीं कर सकते। इसमें जो ऊर्जा अंतर है उसको ये संयोजकता बैंड के इलेक्ट्रॉन आसानी से पार नहीं कर सकते, या किसी भी परिस्थिति के अंदर ये संयोजकता बैंड के इलेक्ट्रॉन रिक्त बैंड में नहीं जाएंगे। अगर ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पर नहीं जाएंगे तो ये ऐसे पदार्थ विद्युत के क्या होते हैं, कुचालक होते हैं। और अर्धचालक के अंदर क्या होता है, अर्धचालक के अंदर ये हो गए दो बैंड, इसका नाम हो गया चालकता बैंड और ये जो आगामी उच्च रिक्त बैंड है, ठीक है, ये हो गया उच्च रिक्त बैंड, और दोनों के मध्य ये आ गया क्या, ऊर्जा अंतर या निषिद्ध क्षेत्र। तो देखो सामान्य परिस्थितियों के अंदर संयोजकता बैंड के इलेक्ट्रॉन चालकता बैंड में या रिक्त बैंड में प्रवेश नहीं कर पाते, परंतु जब अपने टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं या कोई किसी भी प्रकार की इम्प्योरिटी मिलाते हैं तो चालकता बैंड के इलेक्ट्रॉन विशेष परिस्थितियों के अंदर रिक्त बैंड में चले जाते हैं और ऐसे पदार्थ विद्युत के क्या कहलाते हैं, अर्धचालक कहलाते हैं। ठीक है, तो सिंपल सी डेफिनेशन के अंदर हम बोल देंगे कि ऐसे पदार्थ जिसमें संयोजकता बैंड और रिक्त बैंड के मध्य ऊर्जा अंतर अल्प होता है तो संयोजकता बैंड के इलेक्ट्रॉन आसानी से निषिद्ध क्षेत्र को पार करके रिक्त बैंड में चले जाते हैं, तो ऐसे पदार्थ विद्युत के क्या कहलाते हैं, सुचालक। जो डेफिनेशन मैंने बोली है वो आप लिख लेना। दूसरा, कुचालक किसको बोलेंगे? को, तो कुचालक हम बोलेंगे कि ऐसे पदार्थ जिसमें संयोजकता बैंड और रिक्त बैंड के मध्य जो ऊर्जा अंतर होता है वो ऊर्जा अंतर बहुत अधिक होता है तथा किसी भी परिस्थिति में संयोजकता बैंड के इलेक्ट्रॉन ऊर्जा क्षेत्र को पार करके या निश्चित क्षेत्र को पार करके रिक्त बैंड में नहीं जा सकते, जिसके कारण ये विद्युत के क्या होते हैं, कुचालक। परंतु अर्धचालक की डेफिनेशन हम क्या देंगे कि ऐसे पदार्थ जिनमें संयोजकता बैंड और रिक्त बैंड के मध्य ऊर्जा अंतर मध्यम होता है, और मध्यम होने के कारण क्या होता है कि ताप और त्रुटियों की उपस्थिति में संयोजकता बैंड के इलेक्ट्रॉन आसानी से रिक्त बैंड में चले जाते हैं, जिसके कारण ये विद्युत की चालकता प्रदर्शित करते हैं और ऐसे पदार्थ विद्युत के क्या कहलाते हैं, अर्धचालक कहलाते हैं। इन तीनों चीजों को समझने के बाद में अपने पास नेक्स्ट जो टॉपिक आता है वो आता है कि अपने पास जो चालक है, स्पेशलाइजेशन अपने अर्धचालकों को पढ़ेंगे। ठीक है, तो अर्धचालकों की चालकता, नेक्स्ट अपने पास टॉपिक क्या है, अर्धचालकों की चालकता। अर्धचालकों की चालकता, अर्धचालकों की चालकता को हम कैसे दिखाएंगे? तो ये भी दो प्रकार के होते हैं। दो प्रकार के कौन से? एक तो होते हैं शुद्ध अर्धचालक, प्योर कंडक्टर, सेमीकंडक्टर, शुद्ध अर्धचालक, ठीक है। और दूसरा जो होता है वो होता है अशुद्ध अर्धचालक, अशुद्ध अर्धचालक।
जिसको हम एक नाम और बोल सकते हैं अपद्रवी, अपद्रवी अर्धचालक भी बोल देते हैं। ठीक है, इसको एक नाम और भी बोलते हैं अपने, नेज अर्धचालक बोलते हैं। ठीक है, अब इनको समझते हैं क्या। तो अर्धचालक के अंदर बेसिकली दो पदार्थ आते हैं ज्यादातर, वो आते हैं सिलिकॉन और जर्मेनियम। अब आपको पिछले लेक्चर में भी मैंने बताया था सिलिकॉन के बाह्यतम कोश में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो कितने होते हैं, चार। अब सिलिकॉन के परमाणु है चार इलेक्ट्रॉन के कारण अन्य सिलिकॉन के परमाणुओं के साथ में चार सहसंयोजक बंध बनाते हैं और इस तरीके से जुड़े होते हैं। ठीक है, एक दूसरे के साथ इस तरीके से कंबाइन रहेंगे। ठीक है, इस तरीके से, ये पीछे भी बताया था मैंने, इस तरीके से होते हैं। अब क्या होता है कि इनके बीच में जो बॉन्ड होता है वो वीक होता है नेचर में, तो ये इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है जो सहसंयोजक बंध बनाए हुए हैं। अब क्या होता है कि जैसे ही इसके ऊपर सनलाइट या टेम्परेचर गिरता है, जिसकी वजह से ये जो बॉन्ड होता है दोनों के बीच में ये दुर्बल होता है, और बॉन्ड दुर्बल होने के कारण जब इसके ऊपर टेम्परेचर गिरेगा तो उस टेम्परेचर की वजह से क्या होगा, ये दोनों इलेक्ट्रॉन मुक्त हो जाएंगे, उनके बीच में जो बॉन्ड है वो टूट जाएगा। अब चूंकि ये जो इलेक्ट्रॉन होता है वो क्रिस्टल लैटिस को छोड़कर सपोज that कि एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकल गया, अगर बाहर निकल गया तो यहाँ पे क्या बन गई, यहाँ पे बन गई एक रिक्ति। ठीक है, अब क्या होता है कि जैसे यहाँ पे कोई इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, ये वाला इलेक्ट्रॉन इस रिक्ति के अंदर एंटर आ जा कर जाता है और ये जो रिक्ति होती है वो इसके स्थान पर चली जाती है। इसी तरीके से कंटिन्यू ये आगे चलता रहेगा, यानी रिक्ति और इलेक्ट्रॉन एक दूसरे के विपरीत दिशा में गमन करते हुए प्रतीत होते हैं इस तरीके से। ठीक है ना। तो जिस ओर धनात्मक रिक्ति, चूंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन क्या हो गया, बाहर निकल गया, तो ये जो रिक्ति बनी है उसका नाम क्या है, धनात्मक रिक्ति। धनात्मक रिक्ति जिस ओर गमन करती है उसी तरफ विद्युत धारा का चालन होता है, या फिर अपने बोल सकते हैं इलेक्ट्रॉनों के विपरीत विद्युत धारा का चालन होता है। तो ये कहलाते हैं शुद्ध अर्धचालक, क्योंकि इसमें किसी भी प्रकार की कोई अशुद्धि नहीं है। समस्त जो परमाणु है वो किसके हैं, सिलिकॉन के परमाणु हैं। इनको हम बोलते हैं शुद्ध अर्धचालक। अब देखो अशुद्ध अर्धचालक किसको बोलते हैं, इसको अपने बोलते हैं डोपिंग। ठीक है, डोपिंग बोलते हैं। बताऊंगा मैं किसको बोलते हैं डोपिंग। मान लीजिए अपने पास सिलिकॉन की कोई प्लेट है, ठीक है, और सिलिकॉन की प्लेट में इस तरीके से सिलिकॉन के परमाणु है वो व्यवस्थित है। ठीक है, इस तरीके से सिलिकॉन के परमाणु व्यवस्थित है।
ठीक है, इस तरीके से सिलिकॉन के परमाणु व्यवस्थित है। अब देखिए जो अर्धचालक होते हैं वो कौन से वर्ग के सदस्य होते हैं? सिलिकॉन और जर्मेनियम कौन से वर्ग के अंदर आते हैं? तो ये आते हैं बेटा वर्ग चौदह के अंदर। ठीक है, वर्ग चौदह में कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, एंटीमनी और सॉरी टिन और लेड, ठीक है ना, ये आते हैं। अब इनके सभी के बाह्यतम कोश में चार चार इलेक्ट्रॉन है। अब देखिए वर्ग तेरह, ठीक है, ध्यान से समझना इसको। वर्ग तेरह में आते हैं बोरोन, एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम और थैलियम आते हैं। ठीक है, ये आते हैं इसके अंदर। अब मान लीजिए मैंने इसमें बोरोन की अशुद्धि या फिर एल्यूमिनियम की अशुद्धि मिला दी। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पर इस जगह पर किसकी अशुद्धि को मिला दिया, एल्यूमिनियम की अशुद्धि को मिला दिया। अब आपको पता है सिलिकॉन के पास तो अपने चार इलेक्ट्रॉन है ही, ठीक है, तो एल्यूमिनियम के पास में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी, बस बाह्यतम कोश में कितनी होती है, तीन। ठीक है, तीन इलेक्ट्रॉन यहाँ पे अन्य तीन सिलिकॉन परमाणुओं के साथ में कोवलेंट बॉन्ड बना लेते हैं, परंतु यहाँ पर क्या हो जाती है, एक रिक्ति बन जाती है। चूंकि इस रिक्ति के अंदर कोई भी किसी प्रकार का इलेक्ट्रॉन नहीं है तो इस रिक्ति का नाम है धनात्मक रिक्ति। ठीक है, जिसको हम बोल देंगे पॉजिटिव होल, पॉजिटिव होल बोल देंगे। ठीक है, अब क्या होता है कि ये वाला जो इलेक्ट्रॉन है वो इस रिक्ति के अंदर आ जाएगा, तो ये रिक्ति इस वाले इलेक्ट्रॉन के पास, क्योंकि इसके कारण क्या हुआ, इलेक्ट्रॉनों का पूरे क्रिस्टल के अंदर प्रवाह हो गया, इलेक्ट्रॉनों का पूरे क्रिस्टल के अंदर प्रवाह हो गया, जिसकी वजह से विद्युत धारा का चालन हुआ। तो ये वर्ग चौदह के परमाणु जो है वो किसके हैं, सिलिकॉन के। इसमें हमने वर्ग तेरह का क्या मिला दिया, एल्यूमिनियम मिला दिया। एल्यूमिनियम मिलाने से क्या हुआ, इसमें अशुद्धि आ गई। ठीक है, और अशुद्धि आ गई तो इसको हम बोलते हैं पी प्रकार के अर्धचालक। इसको हम क्या बोलते हैं, पी टाइप के सेमीकंडक्टर, पी प्रकार के अर्धचालक। ठीक है ना, क्योंकि इसके अंदर आप अगर ध्यान से देखो तो इलेक्ट्रॉन की कमी है। ठीक है, तो इसको हम बोल सकते हैं पहली चीज इलेक्ट्रॉन न्यून अशुद्धियां।
इलेक्ट्रॉन न्यून अशुद्धियां। अब अगर बेटा मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछूं कि अर्धचालकों की चालकता को बढ़ाने के लिए हम किस प्रकार की अशुद्धियों को काम में लेते हैं या अशुद्ध अर्धचालक कितने प्रकार के होते हैं, तो इसका जो पहला प्रकार आ गया वो पहला प्रकार आ गया इलेक्ट्रॉन न्यून अशुद्धियां मिलाने से या पी प्रकार के अर्धचालक। इलेक्ट्रॉन न्यून अशुद्धियां मिलाने से किस प्रकार के अर्धचालक बनते हैं? पी प्रकार के। आप लिखोगे कैसे? अगर आपसे बोर्ड एग्जाम में पूछें कि पी प्रकार के अर्धचालक क्या होते हैं लिखिए, तो इसके अंदर लिखोगे कि वर्ग चौदह के सदस्य सिलिकॉन और जर्मेनियम बेसिकली अर्धचालक होते हैं, जिसमें हम वर्ग तेरह की अशुद्धि को मिलाते हैं जैसे एल्यूमिनियम को, तो उसके बाह्यतम कोश में तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं। तीन इलेक्ट्रॉन सिलिकॉन परमाणुओं के साथ में तीन सहसंयोजक बंध बनाते हैं, तीन सहसंयोजक बंध बनाते हैं, जबकि चौथा सिलिकॉन का इलेक्ट्रॉन बंध बनाने में समर्थ नहीं है क्योंकि सिलिकॉन एल्यूमिनियम के पास कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है। तो यहां पर एक धनात्मक रिक्ति बनती है, पॉजिटिव होल बनता है, और इस पॉजिटिव होल के कारण इसको हम क्या बोलते हैं, पी प्रकार के अर्धचालक बोलते हैं। ठीक है, ये होगी इलेक्ट्रॉन न्यून अशुद्धियां। दूसरी अपने पास जो आती है वो आती है इलेक्ट्रॉन धनी अशुद्धियां। ठीक है, एक होगी इलेक्ट्रॉन न्यून अशुद्धियां जिससे पी प्रकार के अर्धचालक है। ठीक है, दूसरी आती है, दूसरा जो प्रकार होता है अशुद्ध अर्धचालक का, उसको हम बोल देंगे इलेक्ट्रॉन धनी अशुद्धियां, इलेक्ट्रॉन धनी अशुद्धियां। ठीक है, और इससे किस प्रकार के अर्धचालक बनेंगे वो मैं बाद में लिखूंगा। अब देखिए ये वर्ग चौदह है, जब तेरह की मिलाई तो पी प्रकार के और वर्ग पंद्रह की अशुद्धि को मिलाते हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मिथ। क्योंकि हम यहाँ पे नाइट्रोजन को नहीं मिलाएंगे क्योंकि गैसीय अवस्था में है, फास्फोरस को मिलाएंगे। फास्फोरस को मिलाएंगे तो देखिए कैसे ये सिलिकॉन के परमाणु है, आप उसी तरीके से सिलिकॉन की एक प्लेट बना लेना। ये हो गया फास्फोरस का परमाणु। अब फास्फोरस के बाह्यतम कोश में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो होते हैं बेटा पांच। ठीक है, तो इस तरीके से ये कुछ एक चार तो सिलिकॉन के साथ में सहसंयोजक बंध बना लेते हैं। ठीक है, इसको अपने कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, चार तो सहसंयोजक बंध बना लेते हैं, लेकिन पांचवा इलेक्ट्रॉन है वो मुक्त रह जाता है, कोई बंध नहीं बनाता। चूंकि ये इलेक्ट्रॉन इसका एक फालतू रह गया, इलेक्ट्रॉन की वजह से इसको बोलते हैं नेगेटिव या एन टाइप के या एन प्रकार के अर्धचालक। ठीक है, तो अगर आपसे पूछे कि एन प्रकार के अर्धचालक क्या होते हैं, तो जब वर्ग चौदह के अंदर वर्ग पंद्रह की अशुद्धि मिलाई जाती है तो वर्ग पंद्रह के बाह्यतम कोश में पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं, जिसमें से चार तो अन्य सिलिकॉन परमाणुओं के साथ में सहसंयोजक बंध बना लेते हैं, लेकिन पांचवा इलेक्ट्रॉन क्रिस्टल जालक में शेष बच जाता है, जो पूरे क्रिस्टल जालक के अंदर मोशन करता है, जिसकी वजह से ये चालकता प्रदर्शित करते हैं। चूंकि इसमें इलेक्ट्रॉन ज्यादा है तो इसको बोलते हैं इलेक्ट्रॉन धनी अशुद्धियां और एन प्रकार के अर्धचालक। ठीक है, अब देखिए इसको अगर अपने और ध्यान से समझे, डोपिंग शब्द का मतलब क्या है? डोपिंग का मतलब यही है बेटा कि जो अपने पास अर्धचालक है उसकी चालकता को बढ़ाने के लिए हमने क्या किया, उसमें तेरह और पंद्रह के तत्वों को मिला दिया और तेरह के और पंद्रह के तत्वों को मिलाया जो अशुद्धि के रूप में है, इसलिए इनको हम क्या बोलते हैं, डोपिंग। यानी अर्धचालकों की चालकता को बढ़ाने के लिए उसमें अन्य प्रकार के या वर्ग तेरह पंद्रह के सदस्यों को मिलाना या अन्य तत्वों को मिलाना डोपिंग कहलाता है। ठीक है, अब देखिए अपनी चीज ये क्लियर है, वर्ग बारह को हम मिला सकते हैं अथवा नहीं, और वर्ग सोलह को मिला सकते हैं अथवा नहीं। तो वर्ग बारह और सोलह को भी मिला सकते हैं अपने। बेसिकली अगर आपसे पूछे कि वर्ग तेरह और वर्ग पंद्रह, तो इन दोनों को हम मिला सकते हैं, आपका आंसर यही होना चाहिए। अगर आपसे पूछे कि यौगिक किस प्रकार के मिला सकते हैं अपने चालकों की, अर्धचालकों की चालकता को बढ़ाने के लिए, तो जिनकी औसत संयोजकता कितनी हो, औसत संयोजकता, जिनकी औसत संयोजकता कितनी हो चार, उनको हम मिला सकते हैं। कैसे? एल्यूमिनियम के बाह्यतम कोश में तीन इलेक्ट्रॉन, वर्ग तेरह के बाह्यतम कोश में तीन इलेक्ट्रॉन और वर्ग पंद्रह के पांच इलेक्ट्रॉन, पांच से तीन आठ, औसत कितना आ गया चार। यानी हम किस प्रकार के पदार्थ मिला सकते हैं, A L P aluminium phosphide मिला सकते हैं, एल्यूमिनियम आर्सेनाइड मिला सकते हैं, इसी तरीके से गैलियम फास्फाइड मिला सकते हैं, गैलियम आर्सेनाइड मिला सकते हैं। इस प्रकार के यौगिक हम इसके अंदर मिला सकते हैं। कोई भी आप यौगिक बना सकते हो वर्ग तेरह और वर्ग पंद्रह के सदस्यों को जोड़कर उनके बीच में सहसंयोजक बंध को बनाकर। ठीक है, इसी तरीके से वर्ग बारह में क्या आता है, जिंक, कैडमियम और एच जी आता है, और वर्ग सोलह में ऑक्सीजन, सल्फर, सेलेनियम, टेलुरियम और पोलोनियम आता है। तो हम इनको भी वर्ग सोलह में ऑक्सीजन, सल्फर, सेलेनियम, टेलुरियम और पोलोनियम आता है। तो इनके यौगिकों को भी हम मिला सकते हैं क्या? तो बिल्कुल मिला सकते हैं। क्यों? क्योंकि वर्ग बारह के बाह्यतम कोश में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं और वर्ग सोलह के बाह्यतम कोश में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं। दो प्लस छः अपॉन टू, औसत संयोजकता आ गई चार। और यही बात मैंने बोली है कि जिन यौगिकों की औसत संयोजकता कितनी हो चार, उनको हम आसानी से मिला सकते हैं। तो अपने पास जैसे यौगिक हो गया जेड एन ओ को मिला दिया, जेड एन पी को मिला दिया, सी डी एस को मिला दिया, सी डी एस ई को मिला दिया, इसी तरीके से एच जी एस को मिला दिया। ये कुछ एक कंपाउंड है जिनको हम आसानी से अर्धचालकों की चालकता को बढ़ाने के लिए उपयोग में लेते हैं। ठीक है, तो आज के टॉपिक में जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन क्या बनता है वो ये बनता है पहला कि बैंड थ्योरी के आधार पर चालक, अर्धचालक और सुचालक को समझाइए। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बोर्ड एग्जाम में दो नंबर का आएगा। तो पहला क्वेश्चन आप क्या तैयार करोगे कि बैंड थ्योरी के आधार पर चालक, कुचालक और अर्धचालक को समझाइए। तो तीनों डायग्राम बना के तीनों के डेफिनेशन लिखनी है, ज़्यादा कुछ नहीं करना। दूसरा जो क्वेश्चन बनता है वो बनता है कि डोपिंग क्या है। तो डोपिंग क्या है? अर्धचालकों की चालकता को बढ़ाने के लिए उसमें दूसरे प्रकार के तत्वों को मिलाना, जैसे वर्ग तेरह और वर्ग पंद्रह, वर्ग बारह और वर्ग सोलह को मिलाना क्या कहलाता है? डोपिंग कहलाता है। ठीक है, एक होते हैं शुद्ध अर्धचालक और एक होते हैं अशुद्ध या अपद्रव्यी अर्धचालक, जिसमें हमने एन और पी प्रकार, दो प्रकार के अर्धचालक बने हैं। कब एन प्रकार का बनता है, कब पी प्रकार का अर्धचालक बनता है। अच्छे से याद रखना इसको। और नेक्स्ट, किस प्रकार के यौगिकों को हम मिलाकर अर्धचालकों की चालकता को बढ़ा सकते हैं? तो हम जिनकी औसत संयोजकता कितनी हो, चार। कोई भी एक तेरह और पंद्रह का सदस्य लिख के आप यौगिक बना सकते हो, कोई भी बारह और सोलह के दो तत्वों को आपस में कंबाइन करके आप यौगिक बना सकते हो, जैसा कि हमने यहाँ पे बनाया था। ठीक है, तो आज के इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है उनको एन और पी प्रकार के अर्धचालक, डोपिंग, इलेक्ट्रॉन धनी और इलेक्ट्रॉन न्यून अशुद्धियाँ और ये यौगिक कि किस प्रकार के यौगिक मिला सकते हैं। तो ये आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से। ठीक है, इनको लिखना और याद करना। ठीक।